सो नेक्स्ट हम बात करते हैं, एक टॉपिक है that is stereoscopic या फिर Binocular Vision, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, देखिए बाइनोक्यूलर नाम से ही पता चल रहा है, मीन्स दो आँखों से देखना, ठीक है। stereoscopic या Binocular Vision का मतलब होता है कि दोनों आँखों से देखना, है ना। हम हमेशा देखने के लिए ऐसा तो है नहीं कि एक आँख बंद करते हैं फिर देखते हैं चीज़ों को, ठीक है। नॉर्मली हम दोनों आँखों से चीज़ों को विजुअलाइज करते हैं और वो इंपॉर्टेंट भी है। एक आँख से देखने में तो प्रॉब्लम होती है, जिसकी एक आँख खराब हो गई होती है उसे पूछिए ज़रा, ठीक है। सो होता क्या है यूजुअली कि जो object focus on both eyes, ठीक है, कि जो ऑब्जेक्ट का फोकस है ना, जब भी हम किसी ऑब्जेक्ट को देखते हैं, ठीक है, ध्यान से देखते हैं, तो क्या हम एक आँख से देखते हैं? नहीं, हम उसको दोनों आँखों से देखते हैं। वो नेचुरल है, हम ऐसा नहीं है कि हम करवा रहे हैं कि दोनों आँखों से देखें, बट दोनों आँखों से ऑब्जेक्ट को देखते हैं। अब उस जो इमेज बनी है ना, आँखों से देखा, एक इमेज बनी, उस इमेज की ब्रेन में ओवरलैपिंग हो जाती है। उस ओवरलैपिंग होगी तो वो एक थ्री डी इफेक्ट प्रोड्यूस करती है, ठीक है। दोनों आँखों से देखते हैं तो एक थ्री डी इफेक्ट आता है। एंड आपको पता है थ्री डी मीन्स बहुत ही क्लियर इमेज आपको दिखती है और आपके दिमाग पर वो रिसीव होती है, ओके। लेकिन सपोज कीजिए किसी की एक आँख में प्रॉब्लम है, या आप एक एक्सपेरिमेंट लीजिए, आप पेंसिल लीजिए, ठीक है, अभी तो मेरे पास अवेलेबल नहीं है, बट आप पेंसिल लीजिए एंड उसको हॉरिजॉन्टल इस तरह से पकड़िए कि जो उसका पेंसिल का लेड होता है वो इस तरह से आपकी आँख के सामने आना चाहिए, ठीक है। Now close your one eye, ठीक है, इस तरह से एक आँख को बंद कर दीजिए एंड ट्राई टू टच, तो आपको थोड़ा टाइम लगेगा, try to touch that knob of the pencil, okay. आपको थोड़ी थोड़ी वो हिलती हुई नजर आएगी पेंसिल जब आप एक आँख ऐसे देखोगे और एक आँख के फोकस से उसको पकड़ना, लेकिन जब इसी चीज को मैं दोनों आँखों से करूँगी ऐसे पेंसिल सामने, तो फटाफट एकदम से सेंटर को मैं पकड़ सकती हूँ। तो that means more clear picture कब बनी, थ्री डी पिक्चर कब बन रही है, कब बन रही है, जब दोनों आँखों से देख रहे हैं, ठीक है। लेकिन एक आँख से देखने पर क्या हो रहा है, कंफ्यूजन हो रहा है उसी चीज का। सो देखिए बहुत खास बात है जो गॉड गिफ्टेड है ये सभी के लिए, ठीक है, कि हमें एक थ्री डी विजन प्रोवाइडेड है हर एक चीज का। सो दोनों आँखें बहुत जरूरी हैं। Next topic is After Images Basis Of The Motion Pictures, ठीक है। जो हम फिल्में देखते हैं उसमें एक आफ्टर इमेजेस का कंसेप्ट होता है। बेसिकली कंसेप्ट क्या है, it is a very interesting concept अगर बात करें तो, ठीक है। देखिए इसमें क्या होता है कि जैसे सपोज कीजिए हम क्या करते हैं, अगर हम बहुत ब्राइट लाइट में खड़े हैं और एकदम से हम किसी ब्राइट चीज़ को देख रहे हैं और हम अपनी आँखें बंद करें, तो कुछ फ्यू सेकंड्स के लिए हमें उस ब्राइट लाइट का सेंसेशन आँखों में रहता है फॉर वेरी शॉर्ट पीरियड रहता है ना। जैसे हम धूप से आते हैं और अंदर आ जाएँ कमरे के डार्क रूम में, तो कुछ देर के लिए वो लाइट का सेंसेशन एक झपझप जैसी आँखों में रहती है।
उसी तरह से क्या होता है कि अगर हम किसी ब्राइट कलर के ऑब्जेक्ट को देख रहे हैं और मैं उसके बाद डार्क ऑब्जेक्ट को देखने लग जाऊँ, ठीक है, तो मेरी आँखों में या मेरे ब्रेन में कुछ टाइम के लिए वो इमेज परसिस्ट करेगी, जो पुरानी वाली, जो ब्राइट इमेज है वो हल्के से फ्यू सेकंड्स के लिए दिख रही होगी मुझे, ठीक है, शो ऑफ हो रहा होगा उसका when I am again watching the dark object, ठीक है। मीन्स मैं पहले जब ब्राइट को देख रही थी, फिर मैंने एकदम से डार्क को देखना शुरू किया, तो डार्क को देखते टाइम भी, भी कुछ सेकंड्स के लिए ब्राइट की इमेज मेरे दिमाग में थी। So that is the persistence image. यही फंडा जो है वो मूवीज में यूज होता है, मोशन पिक्चर्स में। होता क्या है कि जो पिक्चर्स प्रोजेक्टेड होती है ना ऑन स्क्रीन, स्क्रीन में जब हम मूवी देखते हैं किसी मूवी में, तो बोलते हैं जो पिक्चर्स प्रोजेक्ट हो रही हैं, पिक्चर्स आती है ना, लोगों की पिक्चर्स आ रही हैं जो फिल्मों में काम करते हैं, तो वो जो है एक सेकंड में 24 पिक्चर्स प्ले हो रही होती हैं। लेकिन हमें क्या दिखता है, हम सोचते हैं कि ये तो एक ही पिक्चर है, हम उस चीज को आइडेंटिफाई नहीं कर पाते। Means it is not possible to identify for us कि इंडिविजुअल पिक्चर, एक सेकंड में आप एक पिक्चर नहीं देख सकते क्योंकि 24 पिक्चर्स एक साथ चल रही होती हैं उस टाइम पर। तो एक इल्यूजन की तरह है, एक धोखा है, आँखों का धोखा। हमें लगता है कि हमें दो तीन कैरेक्टर दिख रहे हैं, बट ऐसा नहीं होता। 24 पिक्चर्स एक सेकंड पर काम कर रही होती हैं, ठीक है। सेम फंडा मूवीज वाला ही टीवी पर भी चलता है, टीवी स्क्रीन में भी यही फंडा होता है, ठीक है, कि हमें दिखता है ऐसा कि बहुत मतलब हम आइडेंटिफाई कर सकें या कुछ कर सकें, लेकिन ऐसा नहीं होता है। तो इसे हम कहते हैं लाइफ लाइक कंटिन्यूअस मूवमेंट। एक life like continuous movement is illusion. हमें लगता है कि चीजें चल रही हैं, एक्चुअल में वो पिक्चर्स हैं, ठीक है, लेकिन हमें लग रहा है कि चीजें चलती जा रही हैं, चलती जा रही हैं, चलती जा रही हैं, तो एक इल्यूजन का फॉर्म है। एक्चुअल में ऐसा नहीं होता है। Okay, this is just a basic concept, बहुत डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, थोड़ा सा ध्यान रखें कि मोशन पिक्चर्स में ऐसा कंसेप्ट यूज होता है, ठीक। एक्चुअल में यहाँ पर इल्यूजन का मतलब क्या हुआ, यहाँ पे इल्यूजन का मतलब हुआ कि जैसे मैंने आपको कहा ना कि ब्राइट से जब आप डार्क ऑब्जेक्ट देखने लगे, लेकिन कुछ सेकंड्स के लिए आपको पुरानी वाली इमेज परसिस्टेंट थी, तो वो एक इल्यूजन की तरह है कि एक्चुअल में वो इमेज नहीं है, लेकिन आपको लग रहा है कि जब आप डार्क जगह पर भी आ गए हो ना ब्राइट को देखना, तो भी इमेज है। So that kind of illusion is present in motion pictures and TV, ठीक है, टेलीविजन में। ओके, इस तरह का इल्यूजन देखने को मिलता है। ओके।